अपना हमारा मेन टॉपिक है आज का, इसका नाम है total internal reflection of light. Okay, तो total internal reflection of light क्या होता है, इसको समझने के लिए मैं थोड़ा सा आपको एक डायग्राम की हेल्प से मैं बता रहा हूं। यहाँ पे क्या है देखो जरा ध्यान से। मैंने माना कि ये एक, ये दो अलग-अलग मीडियम है, ये अलग मीडियम है, ये अलग मीडियम है, ठीक है। मैं मान लेता हूं कि ये वाला मीडियम है रेयरर मीडियम। कौन सा मीडियम है ये? रेयरर। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल क्या मान सकते हैं हम इसको? एयर मान लेता हूं मैं। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होता है? वन होता है एयर का, ठीक है। समझ आता है इतना? ठीक है। अभी मैं दूसरा मीडियम, इस वाले मीडियम को मान रहा हूं म्यू टू मीडियम, ये वाले मीडियम को मैं डेंसर मीडियम मान रहा हूं। डेंसर मीडियम फॉर एग्जाम्पल किसको मान सकता हूं मैं डेंसर मीडियम? डेंसर मीडियम मान सकता हूं मैं जैसे कि वाटर, ठीक है। पानी को मैं डेंसर मीडियम मान सकता हूं एज कंपेयर टू एयर, ठीक है। एयर के कंपैरिजन में मैं बोलूंगा कि वाटर थोड़ा डेंसर मीडियम है। अब मैंने अज्यूम किया कि अगर लाइट रे डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाए, बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन मैंने बोली है, ये एसेंशियल कंडीशन है total internal reflection of light की। लाइट रे हमेशा कहां से कहां जानी चाहिए? डेंसर टू रेयरर मीडियम में जानी चाहिए अगर लाइट रे को टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन करना है तो, ठीक है। समझ आता है इतना? तो ये लाइट रे कहां से कहां जानी चाहिए? डेंसर से रेयरर मीडियम में, घने मीडियम से हल्के मीडियम की तरफ जाना चाहिए, कम घने मीडियम की तरफ, ठीक है। समझ आता है इतना? अभी यहां पे इस पॉइंट पे मुझे नॉर्मल बनाना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं। ये मैंने बोला ये एंगल ऑफ इंसिडेंस आई बनाया है इसने, मैं आई वन एंगल बोल देता हूं इसको थोड़ी देर के लिए, ठीक है। आई वन एंगल मैं बोल रहा हूं इसको। अभी लाइट रे अगर सेम मीडियम में जाती तो ये सीधे एकदम चले जाती, बिना किसी डेविएशन के, बिना किसी बेंडिंग के ये सीधे चले जाती अगर ये सेम मीडियम में जा रही होती। समझ आता है इतना? ठीक है। अभी लाइट रे जा रही है denser to rarer medium, denser पानी से कहां जा रही है? एयर में, फॉर एग्जांपल मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। तो ये डेंसर टू रेयरर मीडियम में लाइट रे जा रही है। अब लाइट रे जब डेंसर से रेयरर मीडियम में जाएगी तो कहां से कहां बेंड होगी? डेंसर से रेयरर में जाने में अवे फ्रॉम द नॉर्मल। समझ आया? अभी मैंने इससे पहले बताया आपको कि लाइट रे कहां से कहां बेंड होगी, जब रेयरर से डेंसर जाएगी, जब रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में लाइट रे जाएगी तो वो towards the normal, R D T, है ना, याद करने का तरीका बताया मैंने आपको। ऐसे ही जब लाइट रे डेंसर से रेयरर मीडियम में जाएगी तो वो नॉर्मल से थोड़ा सा दूर मुड़ जाएगी, है ना, अवे फ्रॉम द नॉर्मल। तो ये थोड़ा सा अगर स्ट्रेट पाथ में ऐसे जा रही थी ये सीधे इस तरह से, ये लेकिन थोड़ा सा अब दूर चले गई, ठीक है। समझ आते हैं? ये नॉर्मल से थोड़ा सा दूर चले गई, समझ आता है इतना? ठीक है। मैंने मान लिया ये वाला एंगल क्या हो जाएगा, आर वन एंगल बोल देता हूं मैं। अब मैंने एक अनदर केस लिया, दूसरा केस लिया। इस बार मैंने लाइट रे को इंसिडेंट जो करवाया, मैंने इसी पार्टिकल से लाइट रे भेजी, यहाँ पे जो पार्टिकल था हमारा, इस पार्टिकल से अब मैंने लाइट रे भेजी थोड़ा आगे, ये सीधे जा रही होगी ऐसे, <coughs> सॉरी, ये सीधे जा रही होगी यहाँ से। अब ये लाइट रे जो है ये आई टू एंगल पे इंसिडेंट हुई। अब अगर मैं दोनों डायग्राम्स में कंपेयर करूँ तो भी मुझे दिख रहा है यहाँ पे कि जो आई टू है ये बड़ा है किससे, I one से, I one से बड़ा है। थोड़ा सा मैंने इंसिडेंट एंगल की वैल्यू को थोड़ा सा बढ़ाया। अब अगर मैं इंसिडेंट एंगल की वैल्यू को बढ़ाऊं तो ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी बढ़ेगा, बनेगा, बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा ये वाला। अब जो ये are to बना है ये must be greater than R one, R two हमारा आर वन से पहले वाले से थोड़ा सा बड़ा होगा, ठीक है, ये भी समझ आता है मुझे। अब, अब मैंने क्या किया, लाइट रे को मैंने इंसिडेंट कराया, थोड़ा और बड़ा मैंने एंगल किया यहाँ पे। अब जो ये आई टू था, आई टू से भी थोड़ा सा बड़े एंगल पे मैंने लाइट रे को इंसिडेंट करवाया। मैंने आई टू को आई टू से भी ब-, अब मैंने लाइट रे को आई टू से भी बड़े एंगल पे इंसिडेंट करवाया, यानी कि इसको मैं बोल रहा हूँ क्रिटिकल एंगल। अभी मैं क्रिटिकल एंगल क्यों बोल रहा हूँ, इसको आई क्यों नहीं बोल रहा हूँ, चलो मैं इसको ऐसे मान लेता हूँ, इसको मैं आई सी बोल देता हूँ, समझ आए, मैंने आई सी मान लिया इसको, ठीक है। अभी लाइट रे को कैसे जाना चाहिए, सीधे ऐसे चले गई। अब ये लाइट रे थोड़ा और बैंड ज्यादा होगी। अब मैं मान लेता हूँ ये एक ऐसा इंसिडेंट एंगल है जिसके लिए लाइट रे 90 डिग्री पे रिफ्रैक्ट हो गई। 90 डिग्री पे रिफ्रैक्ट होने का मतलब आर की वैल्यू कितनी होगी, 90 degree. That incident angle for which the refracted angle become 90 degree when the light ray goes from denser to rarer medium, that incident angle in the denser medium is known as critical angle. बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है। क्रिटिकल एंगल हमेशा कहाँ बनता है, डेंसर मीडियम में बनता है। कब बनता है, जब लाइट रे डेंसर से रेयरर मीडियम में जा रही होती है। समझ आया इतना, कोई दिक्कत? ठीक है। तो यहाँ पे इंसिडेंट एंगल कितना था, क्रिटिकल एंगल। आईसी क्या है हमारा, इसको आईसी को मैं सी भी बोल सकता हूँ, काफी बुक्स में इसको सी भी लिखा हुआ है, तो इसको मैं बोलता हूँ क्रिटिकल एंगल। क्या बोलते हैं इसको, क्रिटिकल एंगल। तो अगर आपसे पूछा जाए कि व्हाट इज क्रिटिकल एंगल, तो क्रिटिकल एंगल कहाँ बनता है, ऐसे कुछ क्वेश्चन आपसे बोर्ड में पूछे जा सकते हैं। तो आप क्या बोलेंगे, it is the that it is that incident angle in the denser medium when light ray goes from denser to rarer medium for which the refracted angle become 90 degree, that incident angle is known as critical angle. समझ आता है इतना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अभी अगर मैं इस क्रिटिकल एंगल से भी ज्यादा एंगल पे लाइट रे को इंसिडेंट कराऊं तो क्या होगा, मैं इसको मिटा देता हूँ, आपको समझ आ गया होगा आई होप। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है देखो जरा, मैं लाइट रे को थोड़ा सा, अब मैंने क्रिटिकल एंगल वाला कंडीशन से भी एक स्टेप आगे चले गया। अब मैंने क्रिटिकल एंगल से थोड़ा सा और बड़ा एंगल पे लाइट रे को इंसिडेंट कराया, तो मैंने लाइट रे को इंसिडेंट कराया अब मैंने लाइट रे को इंसिडेंट कराया आई एंगल पे, and this incident angle is greter than the critical angle. यहां पे क्या है, जो मैंने पहले इंसिडेंट एंगल लिया था जिसके लिए रिफ्रैक्ट, रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री बना था, उससे भी थोड़े से बड़े एंगल पे मैंने लाइट रे को इंसिडेंट कराया। अब यानी कि critical, this angle is greter than the critical angle. अब क्या होगा, लाइट रे ऐसे जा रही थी क्रिटिकल एंगल के लिए, क्रिटिकल एंगल के लिए ऐसे 90 डिग्री बन रही थी, अब लाइट रे थोड़ा सा और दूर चले गई इससे, यानी कि लाइट रे सेम मीडियम में रिफ्लेक्ट बैक हो गई। क्या बोला गया, सेम मीडियम में रिफ्लेक्ट बैक हो गई। यही तो होता है TIR, total internal reflection. जिस मीडियम में लाइट रे थी उसी मीडियम में, जिस डेंसर से रेयरर मीडियम में लाइट रे जा रही थी उसी डेंसर मीडियम में जब लाइट रे सेम मीडियम में रिफ्लेक्ट बैक हो जाए, इस कंडीशन को क्या कहा गया, इस कंडीशन को कहा गया total internal, not refraction, total internal reflection of light. Refraction थोड़ी ना हुआ है, लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में थोड़ी ना गई है, लाइट रे गई है जिस मीडियम में लाइट रे थी उसी मीडियम में रिफ्लेक्ट बैक हो गई है, है ना। तो इस कंडीशन को क्या कहा गया, total internal reflection of light. क्या बोला गया, total internal reflection of light. समझ आया? तो इसको बोला जाता है total internal reflection of light. कोई दिक्कत यहां पर? बहुत सिंपल सा फिनोमिना है। मैंने लाइट रे की वैल्यू, जब मैंने डेंसर से रेयरर मीडियम में लाइट रे जा रही थी तो मैंने लाइट रे के इंसिडेंट एंगल को बढ़ाना शुरू किया। अब मैंने इंसिडेंट एंगल को बढ़ाना शुरू किया तो रिफ्लेक्ट, रिफ्रैक्टेड एंगल भी बढ़ा, अ, दूसरे मीडियम में जो रिफ्रैक्टेड एंगल था, ठीक है। जब लाइट रे डेंसर से रेयरर मीडियम में, यानी ये हमेशा याद रखना है हमको, when the light ray goes from denser to rarer medium, ठीक है। तो जब लाइट रे डेंसर से रेयरर मीडियम में जा रही थी तो मैंने इंसिडेंट एंगल की वैल्यू को बढ़ाना शुरू किया। अब बढ़ाना शुरू किया तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी बढ़ना शुरू हुआ। एक ऐसा incident angle in the denser medium जिसके वजह से लाइट रे 90 डिग्री पर रिफ्रैक्ट हो जाए रेयरर मीडियम में, है ना, उस इंसिडेंट एंगल को क्या बोला गया, क्या बोला गया, क्रिटिकल एंगल बोला गया, है ना। उस इंसिडेंट एंगल को क्या बोला गया, क्रिटिकल एंगल बोला गया, ठीक है, वेरी गुड, ठीक है। अब अगर मैंने क्रिटिकल एंगल से ज्यादा बड़े एंगल पे लाइट रे को इंसिडेंट करवाया तो लाइट रे सेम मीडियम में रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी, है ना। सेम मीडियम में रिफ्लेक्ट बैक हो रही है, इस कंडीशन को क्या कहा गया, टीआईआर, यानी कि total internal reflection of light. क्या बोला गया, total internal reflection of light, ठीक है। अच्छा, अग-, अगर मैं बात करूं कि किसमें कितना क्रिटिकल एंगल हो, किस मीडियम का क्रिटिकल एंगल कितना होगा, तो मैं इसमें बात करूं, अगर मैं क्रिटिकल एंगल वाली कंडीशन पे देखूं, चेक करूं, तो ये हमारा रेयरर मीडियम था म्यू वन, ये म्यू टू डेंसर मीडियम था हमारा। इसको मैं लिख देता हूं यहाँ पे, ये था हमारा rarer medium and this is denser medium, ठीक है। तो लाइट रे अभी जा रही थी डेंसर से रेयरर मीडियम में, तो ये मैंने क्रिटिकल एंगल पे या फिर आई या आईसी दोनों में से कुछ भी बोल सकते हैं हम, आई भी बोल सकते हैं और आईसी भी बोल सकते हैं। तो इसके लिए रिफ्रैक्टेड एंगल कितना बन गया हमारा, 90 डिग्री। तो आर कितना बना हमारा? 90 डिग्री। अगर मैं यहाँ पर स्नेल्स लॉ अप्लाई करूँ, स्नेल्स लॉ पता है ना आप लोगों को, तो Snell's law, law of refraction, law, third law of refraction भी बोलते हैं इसको, है ना। तो sine I divided by sine R is equals to बाद वाला मीडियम, जहाँ से जहाँ जा, लाइट रे जा रही है, जहाँ पे बाद में लाइट रे जा रही है, बाद में कहाँ जा रही है? म्यू वन में जा रही है। बाद वाले मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिवाइडेड बाय जहाँ से लाइट रे जा रही है, म्यू टू से जा रही है लाइट रे, है ना। तो यहाँ पे अगर मैं क्रिटिकल एंगल वाली कंडीशन पे देखूँ तो आई किसके इक्वल है? ये है क्रिटिकल एंगल के इक्वल, और आर कितना है? 90 डिग्री। तो ये क्या बन जाएगा बताओ जरा फटाफट, sine C divided by sine 90 degree is equals to mu one by mu two. Okay, तो साइन 90 डिग्री हमारा 1 हो जाता है, तो साइन सी की वैल्यू कितनी आई? Mu one by mu two. अभी मैं अगर थोड़ा सा एक स्पेशल केस की बात करूँ, अगर मैं बात करूँ कि लाइट रे एक डेंसर मीडियम से एयर में जा रही थी, तो म्यू वन मीडियम जो हमारा है वो क्या बन जाएगा? एयर बन जाएगा। एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है हमारा 1, तो साइन सी की वैल्यू अगर मैं लिखना चाहूँ तो 1 बाय, अगर मैं म्यू टू की वैल्यू डेंसर मीडियम का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स था उसको मैं म्यू मान लूँ तो ये 1 बाय म्यू। तो कुछ इस तरह से हमारा ये relationship between critical angle and refractive index. अगर मैं किसी भी मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मुझे पता है और उसका क्रिटिकल एंगल मैं निकालना चाहता हूं तो इस फॉर्मूले के हेल्प से मैं इजीली कैलकुलेट कर सकता हूं।